तो आज का ही जो वीडियो है गेमर्स को बहुत यादा पसंद आने वाला है क्योंकि आज मैंने कैटेगराइज किये हैं कुछ ऐसे फोन जो कि जो कि आता है टेक्डव की तरद से टेक्नो पोवा शिक्स प्रो अगर आम बात कोरू इसके प्रोसेसर कि तो इसमें हो इमिंग के लिए प्रोसेसर जो की फोर एन एम पर पे पे बेज़डेन करें तो आपको एक डसेंट सी नहीं चार्जिग भी तिरहें बेटरी तो यह बड़ी लुट्री उसके साथ ऑपको यहाँ पर इंडिया का first 70 watt का charging भी दिया गया है अगर हम बात करो इस phone में तो आपको यहाँ पे RGB lights भी मिल जाती है पीशे जो कि gaming में काफी अच्छा role play करें तो अभी हमाते है हमारे fourth phone की तरफ जो कि आता है OnePlus की तरफ से OnePlus Nord CE4 light अगर हम बात करो इसके performance की तो इस phone में आपको आपको दिया गया है snapdragon का 695 प्रोसेसर जो कि gaming में बहुत यादा अच्छा है अगर हम बात करें यहाँ पे इसके display की तो इसमें आपको मिलता है 6.72 इंचेस का 120 Hz का display अगर मैं आपे बात करो इसके camera की तो इस phone में आपको camera के लिए दिया गया है 108 megapixel का एक sensor जो की dual camera setup है अगर हम बात करें यहाँ पे इस phone की battery की तो इस phone में आपको मिलता है 5000 mh battery उसके साथ आपको यहाँ पे मिलता है 67 watt का एक super woke charger जो कि इस phone को काफी ज़्यादा बेटर बना लिता है अगर हम बात करें इस phone में अगर हम बात करें इस phone के performance की तो यहाँ पे आपको बहुत यादा fast response मिलने वाला है क्योंकि यह जो प्रोसेसर है 4nm पे बेश्ट है और इस phone का एंटोडू स्कोड 7 lakh प्लस आता है मतलब यहाँ पे बहुत ही अच्छी इस गेमिंग कर सकता अगर हम बात करें इस यहाँ पे बैटरी की तो इस पर में आपको दिया गया है 5000 mh की एक लार्ज बैटरी और अगर में यहां पर बात करो इसकी charging की तो यहां पर हमें वो mention नहीं है तो आप हम बढ़ते हैं यहां पर camera के लिए गया है sony का IMX882 sensor जो की काफी अच्छा sensor है अगर आप इसको camera के ले रहे हैं तो तो भी हम बढ़ते हैं हमारे second phone की तरब जो की आता है realme narzo 70 pro अगर हम बात करो इस phone में तो इस phone में आपको दिया गया है performance के लिए Dimensity 7200 processor जो की बहुत ही अच्छा processor निकल गया आता है अगर हम बात करो यहां पर तो यहां पर आपको एक अलग से chamber दिया गया है जो की 3D VC cooling chamber है जिससे यह phone gaming में भी heat नहीं होता है जिससे यह phone gaming में भी heat बहुत ही कम होगा अगर आप इसको दूसरे phone साथ compare करेंगे तो इसके cooling chamber की वाज़े से यह जो phone है वो बहुत ही जल्दी heat नहीं होता यानि आप इसमें long lasting gaming कर सकते हो अगर आपको इस phone म बढ़े है और हाँ इस phone में आपको air gestures का भी support मिलता है मतलब आप कहीं से भी अपने phone को सिर्फ gestures के तुरू control कर सकते हो मतलब आपको यह पर phone को touch करने के ज़रूत नहीं है अगर आप यहापर real school करें तो आपको सिर्फ अपना finger उपर करना एंड आपके वीडियो प्ले हो अगर मैं आप बात करता हूं बैटरी के तेहां पर 5000 mh की एक बैटरी मिलती है उसके साथ साथ सूपर वोग चार्जिंग भी मिलती है मैं जानता हूं आपको first phone का कपसे वेट होका तो अब हम आते हैं हमारे first phone पे जो की आता है Poco की तरफ से Poco X6 5G अगर हम बात करो तो यहा यानि gaming में भी यह phone काफी याद अच्छा परफॉर्म करता है डिस्पले में आपको मिलता है 120 Hz का एक AMOLED डिस्पले उसके साथ साथ यह आपको 2160 Hz का एक fastest touch sampling rate बन जाता है जिसकी हुझा से यह phone gaming में बहुत अच्छा response करता है अगर मैं आपको बात करो camera के तो यहाँ आपको 64 megapixels का एक triple camera setup मिलता है with OIS और अगर मैं आपको बात करो चार्जिंग की तो यहाँ पे आपको 5100 damage की बड़ी बैटरी मिल जाती है उसके साथ साथ यहाँ आपको 67 watt का turbo charging भी मिल जाती है अगर आपको कोई भी phones का link जाहिए तो आपको description में सारे phones का link मिल जाएगा वहाँ से लेक्स वीडियो में तब तक लिए बावाए और हाँ चैनल को सब्सक्राइब करना मत बूलना